गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। मॉर्निंग का टाइम हो रहा है, मंडे का दिन है। शुरुआत होती है बच्चों के टिफ़िन से और हमारे किचन से। जी हाँ, उठते ही सबसे पहले जो भी मेरे रिचुअल्स वगैरह हुए वो मैंने किए। गेट पे पानी डालना, थोड़ा झाड़ू लगाना, तो एक बार झाड़ू लगा देती हूँ मैं, फिर उसके बाद सफाई बाद में होती रहती है। तो यहाँ बच्चों के टिफ़िन की तैयारी कर रही हूँ मैं और आज से मैंने थोड़ा सा अपना एक्सरसाइज शुरू करी है। तो पहले मैं सूर्य नमस्कार करती थी तो उससे बहुत बेनिफिट्स थे, तो अभी मैंने फिर से स्टार्ट कर दिया है, बल्कि आज से ही स्टार्ट किया है। तो सबसे पहले मैं बच्चों की कुछ बेसिक तैयारी करके जाऊंगी, जैसे कि आलू का बैटर बना दिया मैंने और आटा गूंद के रख गई थी और एक्सरसाइज करने चली गई थी और फिर उसके बाद आके मैंने फटाफट पराठे सेके और यहाँ पर बच्चों की बना रही हूँ स्मूदी। आजकल बच्चे स्मूदी वगैरह पी के जा रहे हैं, जैसे बनाना की हुई, एप्पल की हुई या मैंगो वगैरह की हुई। तो स्मूदी बना रही हूँ, थोड़ा मतलब गर्मी में ठंडा ठंडा सुबह पी के जाते हैं तो सही भी रहता है पूरे दिन, मतलब क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, थोड़ा एनर्जी भी उनको मिलती है। तो दोनों बच्चों को ब्रेकफास्ट में ज़्यादा कुछ खा के नहीं जाते हैं, यही स्मूदी वगैरह पी के जाते हैं। और पहले दूध वगैरह पी के जाते थे थोड़ा बहुत, या तो मैं ज़बरदस्ती उन्हें ब्रेड या कोई फ्रूट एक दे देती थी तो वो करके जाते थे। अभी सिर्फ स्मूदी पी के जा रहे हैं, ज़्यादा कुछ नहीं खा के जा रहे हैं। बच्चों को लंच पैक कर दिया था, आलू के पराठे थे। अब इन लोगों के जाने के बाद में मैं शुरू करती हूँ अपना काम। आज मंडे है और मंडे के दिन मैं करती हूँ लिविंग डाइनिंग की डीप क्लीनिंग। और आज थोड़ा बहुत चेंज भी कर दूँगी। कवर वगैरह बहुत ज़्यादा गंदे हो गए थे सोफ़ा के, तो उसे मैंने रात में ही धुलने के लिए मतलब निकाल दिया था और अभी मैं वॉशिंग मशीन लगाऊंगी तो वो धुल जाएंगे। थोड़ा बहुत कवर वगैरह मैं चेंज कर दूंगी और अच्छे से सोफ़े वगैरह हटा के सारी क्लीनिंग करूंगी। और आज के ब्लॉग में यही आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ। देखिए, घर साफ़ सुथरा बहुत अच्छा लगता है, लेकिन अगर घर सही से व्यवस्थित ना हो, मेंटेन करके ना रखा जाए, तो आप चाहे मर्जी कितना साफ़ कर लें, आपका घर उथल पुथल ही लगेगा, वो देखने में इतना अच्छा नहीं लगेगा। सफाई के साथ साथ घर को मेंटेन रखना भी बहुत ज़रूरी है। चाहे आपके पास कैसा भी मतलब उचित सामान ना हो साज सजावट का, लेकिन जो भी है उसको ही अच्छे से अरेंज करके, व्यवस्थित करके रखना ही घर को मेंटेन रखता है, तभी आपकी साफ़ सफाई समझ में आती है। आप चाहे कितना भी झाड़ू पोछा मर्जी आप डस्टिंग कर लीजिए, अगर आपका घर व्यवस्थित नहीं है, चीज़ें उल्टी सीधी हैं, अरेंज नहीं है सही से, तो आपका घर व्यवस्थित नहीं रह सकता है। और घर को व्यवस्थित रखना किसी एक के हाथ में नहीं होता है, ये पूरी फैमिली मेंबर का आ, काम है कि घर को सही से मेंटेन करके रखे। उनका काम ये है कि जो चीज़ जहाँ से उठाई है, जो चीज़ जैसे रखी हो, उसको वापस इस्तेमाल करके वैसे ही रखे। मैं बहुत अपने बच्चों को टोकती हूँ कि प्रॉपर जहाँ शूज़ रखे जाते हैं वहाँ शूज़ रखें, जहाँ टीवी का रिमोट रखा जाता है वहाँ रिमोट रखें, सोफ़े पे बैठने के बाद में पिलो वगैरह, कुशन वगैरह उसे अच्छे से अरेंज कर दें, सही कर दें। बच्चों को टोकना, उन्हें ये सब चीज़ सिखाना समझाना हम लोगों का ही काम है और तभी बच्चे सीखेंगे। अगर हम लोग उनको टोकेंगे नहीं, समझाएंगे नहीं, तो कभी इस चीज़ को वो नहीं समझेंगे। तो मैंने सारे सोफ़ों को हटा लिया था, थोड़ा आगे पीछे खिसका लिया था। अच्छे से मैंने उनकी वैक्यूम से डस्ट निकाली और वैक्यूम से डस्ट बहुत अच्छी निकल जाती है। मतलब आप ये समझिए ज़रा ज़रा सी भी धूल धक्कड़ निकल जाती है और घर बिल्कुल क्लीन हो जाता है। तो मुझे वैक्यूम से मतलब हफ्ते में एक दिन मैं वैक्यूम ज़रूर कर देती हूँ। मतलब जिस मैंने एक रूटीन बना कर रखा है, आप अगर रूटीन से ही फॉलो करें तो बहुत अच्छे से आप अपने घर को मेंटेन कर पाएंगी अकेले विदाउट मेड। तो मंडे को जैसे मैं अपना लिविंग डाइनिंग पूरे अच्छे से क्लीन करती हूँ और वैक्यूम करती हूँ, और जिस दिन जिस रूम की मैं क्लीनिंग करती हूँ, डीप क्लीनिंग करती हूँ, उसी दिन वहाँ पे वैक्यूम भी अच्छे से मैं मार देती हूँ। तो वैक्यूम मारने से ये होता है छोटे छोटे जो साइडों में जाले वगैरह लग जाते हैं, छोटे छोटे मकड़ी के वो बन जाते हैं, तो वो भी सब अच्छे से क्लीन हो जाता है और डस्ट भी बहुत अच्छे से निकल जाती है। फिर मैंने उसमें पोछा वगैरह मार दिया और सोफ़ों को अपनी जगह पे खिसका के रख दिया। और ये जो मैंने वॉल डेकोर मंगवाया था मीशो से, इसका वीडियो मैंने आपके साथ शेयर करा है और बहुत अच्छा ये वॉल डेकोर लगा है। और आप लोगों को अगर किसी को पसंद हो तो वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग चेक ज़रूर कर लीजिएगा। उसमें मैंने कुछ और आइटम भी मंगवाए थे, वो भी बहुत अच्छे निकले हैं। और इस तरीके से सोफ़े पे भी वैक्यूम मार लूँगी तो जो भी धूल धक्कड़ है वो भी अच्छे से सक कर लेगा और बहुत अच्छे से ये सक कर देता है। सोफ़ा है, कर्टन है, कालीन, कारपेट, ये सब बहुत अच्छे से क्लीन कर देता है। तो डेली की सफाई में ना सही, लेकिन वीकली की सफाई में वैक्यूम करना बहुत ज़रूरी रहता है, अच्छे से ये साफ़ कर देता है।
यहाँ भी मैंने वैक्यूम मार दिया। अब पोछा अच्छे से लगा दूँगी, फ़ैन चला दूँगी, इतने एरिया में पोछा अच्छे से सूख जाएगा। फिर उसके बाद मैंने अपना कालीन बिछा दिया। कालीन को बिछाने से पहले मैंने अच्छे से झाड़ दिया था उसको, ताकि जो भी एक्स्ट्रा धूल हो वो निकल जाए। और वापस इसके बाद मैं इस पर वैक्यूम भी मार दूँगी तो थोड़ा और अच्छे से ये क्लीन हो जाएगा। वैसे मैं अक्सर कोशिश कर देती हूँ, वैक्यूम लगा ही देती हूँ, क्योंकि कारपेट है, ये काफ़ी गंदी हो जाती है। पैर चलना फिरना, उठना बैठना सोफ़े पे जितना भी हो, बच्चे सोफ़े पे बैठते हैं, खाते पीते भी हैं, तो जो भी होता है वो कालीन पे गिर ही जाता है। तो अच्छे से वैक्यूम मार दो तो साफ़ अच्छे से हो जाता है। तो ये मैं बीच बीच पे मार देती हूँ। अभी सेंटर टेबल को अच्छे से आज वैसे तो पोंछती हूँ, लेकिन आज थोड़ा अच्छे से पोंछ लूँगी। तो मंडे का दिन मैंने अपनी लिविंग डाइनिंग के लिए रखा है, तो उसी तरीके से पूरी इसकी डीप क्लीनिंग कर लूँगी। और थोड़ा बहुत चेंजेस भी कर देती हूँ, जैसे कवर वगैरह मैंने चेंज कर दिए। पहले ये ट्रे रखी थी, अब ट्रे हटा दिया, सी एक छोटा सा मैंने मैट बिछा दिया, उसी के ऊपर ये सारी चीज़ें मैंने अरेंज कर दी। उस तरफ सारा अच्छे से क्लीन हो गया। अभी इसको भी थोड़ा सा अच्छे से क्लीन कर देंगे और एक और थोड़ा सा एक नया लुक भी दे देंगे। तो चीज़ों को हटा के आगे पीछे खिसका के, हर समय हटाना देखो पॉसिबल नहीं होता, थोड़ा आगे पीछे मैंने खिसका के सफाई कर दी है उसकी अच्छे से, क्योंकि ये डस्टिंग तो देखो होती ही रहती है। थोड़ा मुझे ये चेंज करना था तो वो मैं चेंज कर रही हूँ। और ये हैं मेरी एक बेडशीट है, उनके पिलो कवर, और इनको ऐसे मैंने सेफ्टी पिन से टक कर दिया है और इसको रनर की तरीके से मैं इस्तेमाल कर लेती हूँ। एक्चुअली ये बेडशीट थी छोटी और जिसके कारण मेरे डबल बेड पे नहीं आ रही थी और ये मुझे गृह प्रवेश में गिफ्ट में मिली थी। तो ये कवर नहीं आ पा रहा था, बेडशीट नहीं आ पा रही, तो इसका कवर का इस्तेमाल मैंने रनर की तरीके से कर लिया। और यहाँ भी मैंने ओवन के पास में भी अपना वही पिलो कवर रनर की तरीके से इस्तेमाल कर रही हूँ। ये है बेडशीट, और बेडशीट का भी इस्तेमाल मैं डाइनिंग टेबल पे कर लेती हूँ, क्योंकि ये छोटी-छोटी जो बेडशीट हैं ये डबल बेड पे बिछाने के काम में भी नहीं आ पाती हैं और सिंगल बेड तो आजकल कोई देखिए रखता नहीं है, तो ये रखी ही रहती हैं, इनका क्या इस्तेमाल करें। तो इससे अच्छा है कि ये डाइनिंग टेबल पे आपके अच्छे से आ जाएंगी और इनका यूज़ भी हो जाएगा और आपके एक लुक भी चेंज हो जाएगा, क्योंकि इनके कलर और प्रिंट बहुत अच्छे रहते हैं। और मेरे पास ऐसी तीन चार बेडशीट पड़ी हुई हैं जिनका मैं बारी-बारी से इसी तरीके का इस्तेमाल करती रहती हूँ। तो ये देखिए ना, बिल्कुल एकदम डाइनिंग टेबल का कवर की तरीके से काम कर रहा है और एक नया लुक भी मिला। हफ़्ते आठ दिन बाद मैं इसे चेंज करके दूसरा कवर डाल दूँगी या फिर वापस से बेडशीट डाल दूँगी। इस तरीके से मैंने कर लिया है। मैंने तो सेफ्टी पिन से टक किया है, आप चाहें तो सिलाई भी लगा सकते हैं। और ये रही रहा मेरा बिल्कुल neat and clean living room और अच्छे से क्लीन हो गया है। और अब बारी आई ये वाले <laughs> एरिए की। ये कॉमन वॉश वॉश बेसिन है और इसको मतलब सभी लोग इसका यूज़ इस्तेमाल करते हैं और इसकी भी क्लीनिंग अच्छे से प्रॉपर आज के ही दिन में करती हूँ। मैं तो वैसे तो वैसे ही करती रहती हूँ, लेकिन आज के दिन थोड़ा सा मैं अच्छे से इसको क्लीन कर देती हूँ। वॉश बेसिन भी मैंने ऐसे ही सिंपल हैंड वॉश से साफ़ कर दिया और ज़रा सा भी हैंड वॉश वगैरह या विम लिक्विड वगैरह ले लो, उससे भी बहुत अच्छा साफ़ हो जाता है। कोई मतलब पर्टिकुलर एक ही बहुत हाई फाई चीज़ मैं नहीं यूज़ करती हूँ, इन्हीं सब चीज़ों का इस्तेमाल करके साफ़ कर लेती हूँ। या ज़्यादातर मैं अपने घर में बनाए हुए DIY का इस्तेमाल करती हूँ। उस स्प्रे से भी बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है। नींबू के छिलकों का इस्तेमाल करके मैं उनको एक मतलब बॉयल कर लेती हूँ, फिर उसमें थोड़ा सा विनेगर, बेकिंग सोडा, थोड़ा सा विम लिक्विड मिलाकर अच्छा सा स्प्रे तैयार हो जाता है, जो मेरा किचन को भी अच्छे से उससे मैं क्लीन कर लेती हूँ और ये छोटी मोटी सफाई भी कर लेती हूँ। थोड़ा थोड़ा सा भी घर में अगर आप चेंजेस ले आए तो बिल्कुल नीट एंड क्लीन घर लगता है और थोड़ा सा नयापन आ जाता है, घर में ऐड हो जाता है।
तो अगर आप रूटीन बना के अपने घर के कामों को category wise, day wise divide करके करें ना तो बहुत आसानी से आप अकेले अपने घर को बिना किसी हेल्प के, विदाउट मेड अपने सारे कामों को कर सकती हैं और बहुत अच्छे से आप घर मेंटेन रख सकती हैं। और ज़रूरत है सिर्फ़ एक अच्छा सा रूटीन बनाने की, और रूटीन बनाने से ही काम नहीं चलेगा, उसे स्ट्रिक्टली आपको फॉलो भी करना पड़ेगा। तो उम्मीद करती हूँ आज का ये छोटा सा ब्लॉग आपको पसंद आया होगा, और पसंद आया है तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलूँगी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।